सितंबर 2023 में ओल्ट न्यूज ने देखा कि देश और दुनिया में हु रही अलग-अलग घटनाओं से जोड़कर सोशल मीडिया पर फर्जी रूप से तस्वीरे और वीडियोस के जर्ये भ्रामक दावे शेक किये गए कभी भारत और कैनेडा के बीच हुई टकरार को लेकर तो वहीं G20 शिखर सम्मेलन को लेकर फर्जी दावे किये गए हम आपको सितंबर महिने में किये गए ऐसे ही कुछ चुनिदा दाओ की सच्चाई संग्षित में इस वीडियो में बताएंगे महिने की शुरुआत में ये वीडियो राजस्थान का बताते हुए शेयर किया गया और वहां की कॉंग्रेस सरकार पर मुस्लिम तुष्टिकरन का आरोप लगाये गया कई भाजपा निताओ ने ये वीडियो ऐसे ही दाब के साथ शेर किया बहर् Hans ने जब वीडियो के बारे में जाच की तो पाया कि ये वीडियो राजस्थान का नहीं बलकि उतरप्रदेश का है और वहां भाजपा की सरकार है उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदितिनात की निर्देश पर पुलीस ने वाहनों पर जाती या धार्मिक स्टिकर लगाने पर जुर्माना लगाने का अभ्यान चलाए था ये तस्वीर शेयर करते हुए कहा गया कि ये ट्रेंड ओनम के मोके पर सजाई गई है इसे शेयर करते हुए यूजरस ने लिखा कि मौमीन ने एक दिन के लिए पत्राव बंद कर दिया है और केरन में ओनम मनाना सद्भाव के बारे में है न की हिंदूों के बारे में इस तरह ये तस्वीर शेर करते हुए मुसल्मानों पर निशाना साधा गया हाला कि ये किसी रेल्वे स्टेशन की असली तस्वीर नहीं है बलकि AI जनरेटेट तस्वीर है वही DRM तिरुवनन्द पुरम ने भी ट्वीट करते हुए इस वाइरल तस्वीर को एडिटेट बताय था जारखन में गिर्डी के डुमरी में AI MIM चीफ असूद दिन ओवेसी ने आगामी उपचुनाव के चलते रेली को सम्मोधित किया था इसका ये वीडियो चलाते हुए दावा किया गया कि इस रेली में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाए गया आज तक ABP News, Times Now नवभारत, Z News हिंदी समेत कई मीडिया आउटलेट्स ने यही दावा चलाया ओल्ट न्यूज ने रेली में दिये गए भाशन का वीडियो चेक किया तो पाया कि इस रेली में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए गये थे वहाँ पर हकिकत में शाकिर साब जिंदाबाद का नारा लगाए गया था एश्या कब 2023 के भारत बना पाकिस्तान मैच के दौरान गौतम गंबीर का ये वीडियो काफी चर्चाओं में आ गया इसे शेर करते हुए सोशल मीडिया पर दावा किया गया कि स्टेडियम में बैठे कुछ पाकिस्तानी लोगों ने भारत तेरे टुक्डे होंगे इंशाल्ला इंशाल्ला का नारा लगाया तब गौतम गंबीर ने दर्शकों की और ये अश्लील इशारा किया गौतम गंबीर ने भी अपनी सफाई में यही दावा किया कि स्टेडियम में भारत विरोधी नारे लगाए गये थे जबकि असल में ये वाइरल वीडियो एडिटेट है स्टेडियम में लोग विराट कॉली को लेकर नारा लगा रहे थे जिस पर प्रतिक्रिया देते हुए गौतम गंबीर ने ये अबद्र इशारा किया था वहीं वाइरल वीडियो में अलग से जोड़ा गया ये आडियो कथित तौर पर 2016 के जवाहरलाल नहरू विश्व विद्याले के कारिक्रम का है इस पोस्टर की तस्वीर शेर करते हुए सोशल मीडिया पर जमकर ये दावा किया गया कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के चलते हाल ही में ये पोस्टर नई दिल्ली में लगाया गया है इस पोस्टर में बाकी देश के नेताओं का अपमान होने का दावा भी किया गया है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और सांसत शेशिक धरूर ने ये तस्वीर ट्वीट करते हुए भाजपा पर तंज कसा था वहीं American News Outlet Washington Post ने भी अपनी रिपोर्ट में ये तस्वीर शेर की थी तस्वीर के बारे में चानबीन करते हुए Alt News को अपरेल 2023 की इस रिपोर्ट में ये तस्वीर मिली यानि ये तस्वीर सितंबर में हुए G20 सम्मिलन की नहीं बलकि उससे पुरानी है असल में Morning Consult द्वारा 22 वर्ल्ड लीडर के लिए मार्च 2023 में किये गए एक सर्वे के आधार पर ये डेटा निकाला गया था कि PMO दी दुनिया में सबसे लोगप्रियन नेता है इस वीडियो के साथ दावा किया गया कि हर्याना के सनौली में एक धार्मेक यात्रा के दौरान मुस्लिम शक्स ने हिंदू देवता हनुमान जी का ध्वच्छीन लिया और उसे जमीन पर पटक दिया Alt News ने मामले की तहकिकात की और पाया कि वीडियो में युवक से जंडा चीनने वाले उसी गाउं के सरपंच संजय त्यागी थे उन्होंने बजरंगदल के लड़को द्वारा मुस्लिम इलाके में नारे लगाई जाने पर स्थिती न बिगड़े और सांप्रदाइक तनाम न हो इसलिए ऐसा किया था हलाकि संजय त्यागी ने जंडा जमीन पर नहीं पटका था इस घटना की डीटेल्ड वीडियो रिपोर्ट आप अल्ट न्यूस के यूट्यूब चैनल पर देख सकते है कैनेडा की प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो द्वारा भारत सरकार के एजेंटों पर हत्या की साजिष्ट का आरोप लगाये जाने के बाद दोनों देशों के बीच का महौल बिगड़ा है और दोनों देशों के रिष्टों में खटाश आई है ऐसे में एक ट्रावल एडवाईजरी शेर करते हुए मीडिया संगठनों ने दावा किया कि कैनेडा ने अपने नागरिकों से भारत की यात्रा करने पर ज्यादा सावधानी रखने की अपील की है इस ट्रावल एडवाईजरी पर The Times of India, ANI, Times Now, Live Hindustan, NDTV इंडिया समेत कई बाकी मीडिया संगठनों ने रिपोर्ट दी है Alt News ने कैनेडा सरकार की वेबसाइट चेक की और पाया कि हाल की ट्रेवल एडवाईजरी में सिर्फ हेल्थ सेक्शन को अपडेट किया गया है नकि रिस्क लेवल सेक्शन को रिस्क लेवल सेक्शन में अपडेट 6 जुलाई 2023 को किया गया था वहीं भारत में ट्रेवल संबंदित ऐसी एडवाईस साल 2012 से मौजूद है यानि रिस्क लेवल एडवाईसरी हाल के तनावों के कारण जारी नहीं की गई है योपे के अमबेटकर नगर में सड़क पर छेड़चाड के कारण ग्यारवी कक्षा की एक छात्रा साइकल से गिर गई थी और पीछे से बाइक आने पर उस छात्रा की मौथ हो गई इस घटना में छेड़चाड के आरोपी अरबास, फैजल और शाहबास को गिरवतार कर लिया गया था लेकिन भागने की कोशिश करने के कारण पुलीस ने गोली चलाई जिसके कारण दो आरोपियों के पैर में गोली लगी और एक आरोपी का पैर तूट गया था इस घटना से जोड़कर ये वीडियो शेर किया गया ओल्ट न्यूज ने तफ्तीश करते हुए पाया कि ये वीडियो यूपी का नहीं बलके राजस्थान के हिस्ट्री शीटर अजय जामरी के हत्यकान मामले में आरोपी, तेजवीर, यूवराज और बंटी खुशाल का है और तस्वीरे फर्स इडिया भी आप तक पहुच चारा है देखें किस तरह से तीन ये आरोपी और बंटमाश बताया जारे है हिस्ट्री शीटर अजय जामरी हत्यकान का मामला है तीन मुख्य आरोपियों को मुद्भेड के दौरान गिरफतार किया था लेकिन बंटमाशों के इस दौरान पैर में गोली लगी और देखें किस तरह से जमीन पर गिसटे गिसटे इन्हें आगे बढ़ना पड़ रहा है और ऐसे में यहीं चर्चा है कि अपरात का आखिरकार यह अंत है अपरात का चेहरा देख लीजे सबसे पहले फर्स्ट इंडिया आपको दिखा रहा है 17 सितंबर 2023 को विश्व कर्मा जयनती के मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने दिल्ली में यशो भूमी कन्वेंशन सेंटर का उद्गाटन किया वहाँ पर वो कई कारीगरों और शिल्पकारों से मिले थे इसी मौके के ये दो तस्वीरे शेर करते हुए दावा किया जाने लगा कि प्रधान मंत्री के साथ फोटो खिचवाने वाली कुमार और मोची एक ही व्यक्ति है और उनसे अलग-अलग कारीगर बन कर तस्वीर खिचवाई गई है ओल्टन्यूस ने मौके की तस्वीरे देखी और पाया कि ये दोनों शक्स अलग-अलग है ये बात आप स्क्रीन पर दिख रही तस्वीरों में भी साफ समझ सकते है इस महीने हर्याना के नू में हुई सांप्रदाईक हिंसा के बाद देश के अलग-अलग राजयों में हिंदू संगठनों द्वारा की गई जनसभाओं में सांप्रदाईक और भढ़काओ नारे लगाए गए अब Alt News की इस डीटेल रिपोर्ट में इन भढ़काओ भाशनबाजी के बारे में पढ़ सकते है वहीं हिंदूों के बीच हाल में काफी पॉपिलर मनी काजल शिंगला और काजल हिंदूस्तानी के बारे में Alt News ने इस महीने ये डीटेल रिपोर्ट पभिश की थी इस आर्टिकल में हमने काजल हिंदूस्तानी द्वारा हिंदूों को उकसाने के लिए बार बार दिये गए भढ़काओं और उत्यजक बयानों को डॉक्यूमेंट किया है झाल